हेलो स्टूडेंट आई एम सोनम वेलकम वैट टू माई यूट्यूब चैनल अपना भी देल है आज के इस वीडियो में हम आप सभी को बताएंगे क्लाश टेन हिंदी का बिल्कुल वायरल महत्पूर बहु बिकल्पी प्रस्ण यहां पर हम आप सभी को 20 very very most important objective question बताएंगे जो कि आप सभी के 2024 board exam में 100% गारांटी बिल्कुल पक्कायागा ठीक है कंप्रम हो गया है बिल्कुल कि यही आप सभी के 2024 board exam में आएंगे आप सभी के यानि जो 22 फरोरी का ठीक है यानि जो आप सभी के हिंदी का पेपर है 22 फरोरी नंबर का जो objective question है ठीक है वो आप सभी का 20 नंबर इस मात्र इस वीडियो को देखने के बाद ही किलियर हो जाता है बिल्कुल पक्का हो जाता है हो जाएगा आप सभी के 2024 board exam में यहां पर देखे सबसे पहला question क्या है जो very important question है ठीक है और ऐसा ही question आप सभी के 2024 board के पेपर में आते हैं कुटज निबंध के लेखक हैं ठीक है यहां पर चारा अपसन है डाक्टर हजारी प्रसाद दिवेदी यह सपाल अग्गे जिनका पूरा नम सचीदानंद हिरानंद वातस्यायन अग्गे जी है ठीक है डी आपसन है डाक्टर नागेंद्र तो यहां पर कूटज जो जी है ठीक है तो जो राजसरी है यह क्या है यह नाटक विधा की रचना है और ये जो है यह जैसंकर प्रसाद का आपसन यहां पर एराइट है ठीक है इनका राजसरी नाटक है अजासत्रू है ठीक है इस तरीके से इनके कई नाटक हैं जैसंकर प्रसाद का इसकंद गुप् इरावती अपूर यह सब यानि कई इनके रचना है आपके जरूर तयार कर लेजेगा जैसंकर परसाथ की सभी रचना आपके एक्जाम में जरूर आती है इसके बाद नेश्ट तीस्ट सुल्ताना उपन्यास के रचैता है ठीक है कौन है किसोरी लाल गोस्वामी है या या सपा है ठीक है क्योंकि आप सभी के हर साल जो हिंदी के बोर्ट के पेपर होते ना सभी सेट के बोर्ट के पेपर में से यहां पर इमने चुन चुन कर ठीक है चाट चाट कर यहां पर लिग करके आप सभी को बता रहे हैं और ऐसे ही क्वेशन आप सभी के पेपर में आते हैं यह म पता रहेगा ठीक है और देखें यह उसी टाइप का पेपर में क्वेश्चन आया हुआ था जो हर साल यानि कि इसके बाद 2023-2022 ठीक है इसके बाद जो बोड के पेपर हुए थे उसके कई सेट के यह सभी क्वेश्चन है यानि एक तरह से समझें कि यह अंसाल्ड पेपर की तर यहां पे किसोरी लाल गुस्वामी है नेश्थ है मतवाला पत्रिका के संपादक थें ठेक है कौन था नीराला महादिवियूर्मा अग्गेय या जैनेंद्र कुमार देखें यहां पे है निराला ठेक है जिनका पूरा नम सुरेक का तिरपाथि निराला है इसके बाद नेश सुन्दरदास तो यहां पे उपन्यास समराड जो है यह प्रियम चंदर को कहा जाता है यानि मुशी प्रियम चंदर का और इनका गोदान जो है इनका प्रमुख उपन्यास है ठीक है इसके बाद नेश्ट है यहां पे छाठवा क्वेशन प्रियोगवादी कभी है अग्गेज नेश्ट कोईशन में सात्मा और ऐसे ही ठीके 20 अब्जक्टिव कोईशन 40 अब्जक्टिव कोईशन हमारी चैनल पे क्लाश 10 के आग सब्जक्ट का ठीके डेली आएंगे और आते भी हैं तो आप लोग देखे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे क्योंकि 20 अब्जक्टिव कोई सब्सक्राइब कर देञान पाड़ सब्सक्राइब कर डिजा अब्जक्टि है अगर अब्री तैयार हुआ हमारी आंप एंपर बुस ऐसा टैनल किस युक की प्रधान प्रविती है तो किस युक की है या जय काल है या चारल काल है ठीक है तो रीतिकाल का जो अन्य नाम है वो सिंगाल काल है रीतिकाल को सिंगाल काल भी कहा जाता है यहाँ पर दसवाँ क्वेशन आप सभी का इस 20 अबजेक्टिव क्वेशन में से कितने अबजेक्टिव क्वेशन सही हुए है ठीक है आप लोग लेखक हैं वो नागार जुना आपसा यहां पर फश्ट राइथ है नेश्ट क्वेशन देख लेते हैं नेश्ट 11 क्वेशन किसी भी विचित्र आकृति भेस भूसा अथ्वा चेश्टा को देखकर हिर्दय में उत्पन्द विनोत के भाव को कहा जाता है ठीके क्या कहा जाता ह है तो देखें अगर आप लोग विचित्र आकृति के भेस भूसा देखते हो तो आप सभी को क्या आता है हसी आ जाती है कि यह किस तरह से विचित्र भेस भूसा है विल्कुल आपको हसी आ जाती है ठीके मजा आ जाता है तो उसमें क्या हो जाएगा यानि जिसमें आप पहले आते थे जिसका परिभासा उधार लिखना था अब उस वह जो चीजे है वह आपजिक्टिव के रूप में कर दिया गया हैै सबसे पहले सबी को जानना होगा कि ए सु उपमालंकार इसमें क्या होता है इसका परिभासा जो तो जहां उपमे में उपमान का तूलना ठीक है व्यक्त किया जाए वहां पर उपमालंकार होता है यानि इसमें तूलना व्यक्त किया जाता है ठीक है तो यहां पर इसमें कौन सा इसा उधार जिसमें तूलना व्यक्त किया जा रहा है भूतल तवास सास जल रहा है ठीक है तो इसमें इस उधार में तूलना व्यक्त किया गया है तो यहां पर उपमालंकार हो गया नेश्ठ है यहां पर सोठा के प्रथम चरण में कितनी मात्राइं होती है तो सोठा के प्रथम चरण में जोती है वह 11-11 मात्राइं होती है कितनी 11-11 ठीक है आफसन भी राइट है नेश्ठ तो यहां पर क्या हो जाएगा उपसर्ग जो उपसर्ग हो जाएगा यहां पर निर परिश्रमी एक्ता अपना काम समय से पूरा कर लेती है ठीक है रिखांकित पर का परिचे है अब देखे वह परिश्रमी एक्ता है ठीक है अपना काम क्या कर लेती समय से पूरा कर लेती है यह हुआ ठीक है आप से यहाँ पर डी राइट है तो इस तरह से 20 अब्जेक्टिव क्वेशन है आप लोग इसको तयार कर लिजेगा वेरी इंपॉर्टेंट है और ऐसे ही आप सभी के हिंदी के पेपर में अब्जेक्टिव क्वेशन आएगा बिल्कुल ऐसा ही आएगा ठीक है सभी को तयार कर लिजे और इसी तरह डेली आप सभी को अब्जेक्टिव क्वेशन क्लास 10 के आज सब्जक्ट के हमारे चैनल कराएजाती है आप सभी लोग तुरांग चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और इस वीडियो को आप लोग अपने सभी दोस्तों में जरूर सेर की और अगर आप सुभी को इसका पेडियो चाहिए तो आप हमारे टेलिग्राम चैनल को जोईन कीजिए उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और अपनी अच्छी प्यारी प्यारी कमेंट करना आप लोग बिल्कुल मत भूज़ें कि इस वीडियो में सिर्फ इतना ही आपको इवीडियो कैसा लगा अगर वीडियो पसंद आए तो एक बड़ा सा लाइक कर दे चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब करके बिल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दे टैंक्स आल्दा भेरी वेश्ट बार बार